आप सुन रहे हैं उपन्यास कुसुम कुमारी, भाग दसवां। जसवंत के जाने के बाद रणबीर सिंह कुछ देर तक वहीं खड़े कुछ सोचते रहे। तब पश्चिम की तरफ़ चले। थोड़ी दूर जाकर इधर उधर देखने लगे। बाईं तरफ़ पीपल का एक पेड़ नज़र आया। उसी जगह पहुँचे और उस पेड़ को खूब गौर के साथ देख उसके नीचे बैठ गए। उस पेड़ के नीचे बैठे हुए रणबीर सिंह इस तरह चारों तरफ़ देख रहे थे जैसे कोई किसी ऐसे आदमी के आने की राह देखता हो जिसे वह बहुत ही ज़्यादा मानता हो या जान बचाने के लिए जिसका मिलना बहुत ज़रूरी समझता हो। खैर, जो कुछ भी हो, मगर रणबीर सिंह को घड़ी घड़ी खड़े होकर चारों तरफ़ देखते देखते वह पूरा दिन बीत गया और भूख और प्यास से उनकी तबीयत बेचैन हो गई। मगर वे उस जगह से दस कदम भी इधर उधर नहीं हटे। आखिर शाम होते होते कई सवार एक निहायत उम्दा घोड़ा कसा कसाया, खाली पीठ और कुछ असबाब लिए उस जगह पहुँचे। एक सवार ने जो सभी का सरदार मालूम होता था, घोड़े से उतरकर अपनी जेब से एक चिट्ठी निकाली और रणबीर सिंह को सलाम करने के बाद उनके हाथ में दे दी। रणबीर सिंह खत खोलकर पढ़ने लगे। जैसे जैसे पढ़ते जाते थे तैसे तैसे उनके चेहरे पर खुशी चढ़ती हुई दिखाई देती थी और घड़ी घड़ी हँसी आती थी। जब खत तमाम हुआ, तब उस सवार की तरफ़ देखकर बोले, भाई, इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने ऐसा काम किया जो अच्छे अच्छे चालाकों से होना मुश्किल है। खैर, ये तो बताओ कि तुम्हारी फौज यहाँ कब पहुंचेगी? सवार ने कहा, देखिए, आधी रात के बाद से कुछ ना कुछ असबाब खेमा वगैरह आना शुरू हो जाएगा, बल्कि सुबह होते होते कुछ फौज भी आ जाएगी। बाकी कल और परसों दो दिन में कुल सामान के ठीक हो जाने की उम्मीद है, लेकिन पूरी फौज यहाँ इकट्ठी नहीं होगी। वह मुकाम यहाँ से कुछ दूर है और जहाँ अब मैं आपको ले चलूँगा। रणबीर, इस वक्त तुम्हारी फौज कहाँ है? सरदार, देखिए, इसका जवाब मैं कुछ नहीं दे सकता क्योंकि आज कई दिनों से कई ठिकाने पर फौजी आदमी बैठे हुए हैं। बाले सिंह की कैसे आपके छूटने की खबर जब मुझको लग चुकी है, तब मैंने अपने जासूसों को चारों तरफ़ रवाना किया और एक ठिकाने का निशान देकर जहाँ आज मैं आपको ले चलूँगा, ताकीद कर दी है कि जहाँ तक जल्द हो सके उसी जगह सभी को इकट्ठा करो। इसके बाद अपने सरकार में भी सब बातों की इतला भेज दी थी। रणबीर, इसके पहले जो चिट्ठी एक सवार के हाथ मुझे मिली थी, वह भी तो शायद तुम्हारी सरकार ही के हाथ लिखी गई थी। सवार, हाँ जी हाँ, मगर वह कई दिन पहले की लिखी हुई थी और उस सवार को हुक्म था कि जब आप छूटे उसी वक्त ये चिट्ठी आपको दी जाए। रणबीर, तो अब उस ठिकाने चलना चाहिए जहाँ फौज इकट्ठी होगी। सवार, हाँ जी हाँ, मैं आपकी सवारी का घोड़ा और कपड़े तथा हरबे वगैरह भी ले आता लेता आया हूँ।
और कुछ खाने का भी सामान लाया हूँ, आप भोजन कर ले ले तो चलें। रणबीर सिंह ने खुशी और जल्दी के मारे भोजन करने से इनकार किया, मगर उस सवार की जिद से, जिसका नाम वीर सेन था, हाथ मुँह धोकर कुछ खाना ही पड़ा। इसके बाद उन चीज़ों में से जो वह सवार इनके लिए लाया था, जो कुछ ज़रूरी समझा, लेकर घोड़े पर सवार हुए और वहाँ से रवाना हुए। उन सवारी के साथ साथ कई कोस तक चल गए। आधी रात जाते जाते एक मैदान में पहुँचे, जिसके चारों तरफ़ घना जंगल और बीच में बहुत से नीम के दरखत थे। वहाँ सभी ने घोड़े की बागरों की और उस सवार ने रणबीर सिंह से कहा, बस यही ठिकाना है जहाँ सभी को इकट्ठे होने के लिए कहा गया है। इन सभी को वहाँ पहुँचे अभी कुछ ही देर हुई होगी कि खेमों और डेरों से लदे हुए कई ऊँट उस जगह पहुँचे, जिनके साथ बहुत से आदमी थे। रात चांदनी होने के कारण रोशनी की कुछ ज़रूरत नहीं थी। फराशों ने खेमा डेरा खड़ा करना शुरू किया और तब तक कुछ कुछ फौज भी इकट्ठी होने लगी। रणबीर सिंह ने बीर सिंह से पूछा, आपकी फौज यहाँ कितनी इकट्ठी होगी और उसका सेनापति कौन है? बीर सिंह ने कहा, फौज दस हज़ार से ज़्यादा नहीं है और इसका सेनापति यही ताबेदार आपके सामने हाजिर है। रणबीर, भाई इसमें ज़्यादा फौज की ज़रूरत ही क्या है? बीर सिंह, आपका कहना ठीक है, मगर वह बड़ा ही कट्टर है और इतने से ज़्यादा लड़ाकों का बंदोबस्त कर सकता है। रणबीर, अफसोस तुम्हारी हिम्मत बहुत छोटी मालूम होती है। बीर सिंह, मेरी हिम्मत जो कुछ है और होगी, ये तो मौके पर आपको मालूम ही होगा, मगर आप खुद इसे सोच सकते हैं कि बेस सरदार की फौज कहाँ तक काम कर सकती है और मेरा सरदार किस ढंग का है। हाँ, आज आपकी ताबेदारी से अलबत्ते हम लोगों का हौसला दोना हो रहा है और बहुत सा गुस्सा भी मिजाज को तेज कर रहा है। पाँच दिन तक धीरे धीरे बराबर फौज इकट्ठी होती रही है और रणबीर सिंह अपने मन माफिक उसका इंतज़ाम करते रहे। छठे दिन उनकी फौज पूरे तौर पर तैयार हो गई और तब रणबीर सिंह ने बीर सिंह से कहा, अब बाले सिंह के पास दूध भेजना चाहिए। बीर सिंह, भाई मेरी समझ में तो एक एक उसके ऊपर चढ़ाई कर देना ही ठीक होगा। रणबीर, सो क्यों? बीर सिंह, क्योंकि हमारी नियत का हाल अभी तक उसे कुछ भी मालूम नहीं है और वह बिल्कुल बैठा है। ऐसे समय में उसको जीतना कोई मुश्किल नहीं होगा। रणबीर, नहीं नहीं नहीं, ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए। हम लोग धोखे की लड़ाई नहीं लड़ते। बीर सिंह, देखिए बाले सिंह और उसकी फौज बड़ी ही कट्टर है। महारानी के पिता को उसने तीन दफे लड़ाई में जीता और आज तक हमारी महारानी का हौसला कभी नहीं पड़ा उसका मुकाबला करें, और इसी सबब से उन्होंने कैसी कैसी तकलीफें उठाई सो भी आपको मालूम ही हो चुका है। रणबीर, जो भी हो, मगर मैं तो उससे कह बैठ कह बद के लड़ूँगा। बीर सिंह, भाई मैं समझता हूँ कि ऐसा करने के लिए महारानी भी आपको मना करेंगी। रणबीर, मैं इसमें उनकी राय नहीं लूँगा। इसी तरह की बात बीर सिंह से देर तक होती रही, यहाँ तक कि सूर्य अस्त हो गया। उसी समय किसी आदमी ने खेमे के अंदर आकर रणबीर सिंह के हाथ में एक चिट्ठी दी। चिट्ठी पढ़ते ही रणबीर सिंह की अजीब हालत हो गई। इतने दिनों तक हर तरह की मुसीबत और रंज उठाने का ख्याल तक उनके जी से जाता रहा और गम की जगह खुशी ने अपना दखल जमा लिया। मगर ये खुशी अभी भी अजीब ढंग की थी। दुनिया में कई तरह की खुशी होती है और हर तरह की खुशी का रंग, ढंग और भाव जुदा ही होता है। ये खुशी जो आज रणबीर सिंह को हुई निराले ही ढंग की है, जिसके साथ कुछ तरदुद का लेख भी लगा हुआ है। चिट्ठी पढ़ने के थोड़ी देर बाद रणबीर सिंह की आँखें सुर्ख हो गई, बदन कांपने और रोमांच होने लगा। सांस तेज़ी के साथ चलने लगी, बेचैनी के साथ इधर उधर देखने लगे। मगर थोड़ी ही देर में रंगत फिर बदली। वहाँ से उठ खड़े हुए और बीरसेन से इतना कहते कहते खेमे के बाहर हुए कि अब मैं कल तुमसे मिलूँगा, किसी ज़रूरी काम के लिए जाता हूँ। बीरसेन खूब जानते थे कि रणबीर सिंह को किस बात की खुशी है या किस बात पर क्रोध हुआ है। वे किसका आदमी है जिसने इन्हें पत्र दिया है और अब ये कहाँ जा रहे हैं। इसलिए घोड़ा तैयार करके हाजिर करने के लिए हुक्म देकर वे खुद भी रणबीर सिंह के साथ साथ खेमे के बाहर आ गए। घोड़ा हाजिर किया गया। रणबीर सिंह सवार हुए। चिट्ठी लाने वाला भी अपने घोड़े पर सवार हुआ, जिसे वे खेमे के बाहर एक छोटे से पेड़ के साथ पेड़ के साथ बाँध गया था। जंगल ही जंगल दोनों पश्चिम की तरफ़ रवाना हुए।